अभी हम लोग NCERT exemplar class 12 physics का करने वाले हैं। एग्जाम्पलर नंबर कौन सा, 2.6, ठीक है। इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक क्या कहते हैं फिगर में आपको साफ साफ दिख रहा होगा, क्या दिख रहा है कि एक क्या कहते हैं कैपेसिटर है ये ऊपर वाला और एक नीचे वाला कैपेसिटर है, ठीक है। तो दोनों जो कैपेसिटर है ना, तो दोनों कैपेसिटर का ये ये प्लेट का जो डिस्टेंस है वो दिया हुआ है, एक का डी वन और एक का प्लेट का क्या है डी टू, और दोनों को एक लाइन में रखा हुआ है, मतलब ऐसे ऐसे और क्या ऐसे, मतलब ऐसे ऐसे भी हो गया और ऐसे ऐसे, दोनों कैपेसिटर एक तरह से कैसा हो गया, सीरीज में है, ठीक है। तो क्या कहते हैं, ठीक है सीरीज में है, मान लीजिए इसका कैपेसिटेंस सी वन और इसका क्या सी टू, ठीक है। तो जरा सा इसी चीज़ को देखते हैं यहाँ बोर्ड पर, देखा जाए जरा सा, ठीक है। तो यहाँ फिगर में हम लोग ड्रॉ कर लिए है, अब यहाँ पे समझते हैं। तो ये इसका, इसके अंदर जो डायलेक्ट्रिक है उसका मान है के वन, इसका इसमें जो डायलेक्ट्रिक है वो है के टू, ये डिस्टेंस डी वन और ये डिस्टेंस डी टू, और इसका कैपेसिटेंस मान लीजिए सी वन, इसका कैपेसिटेंस सी टू, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है कि ये डायलेक्ट्रिक और ये डायलेक्ट्रिक है, तो इसका रिलेटिव परमिटिविटी के वन है और इसका रिलेटिव परमिटिविटी क्या कहते हैं के टू है। तो रिले तो हमको आ, क्या कहते हैं रिजल्टेंट रिलेटिव परमिटिविटी बताइए, या फिर रिजल्टेंट या इफेक्टिव डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट बताना है। ये इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के वन, इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के टू, तो इफेक्टिव डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना होगा मिला करके, ठीक है। तो देखा जाए ऐसा सवाल सब कंपटीशन के लिए भी काम देता है और बोर्ड एग्जाम में भी ऑब्जेक्टिव वगैरह में भी काम दे देगा, ठीक है। तो देखा जाए जरा सा, अब क्या है कि ये जो कैपेसिटर है इसका अगर हम बात करें, इसका एरिया वगैरह दिया हुआ है, एरिया कितना है क्या बोलते हैं, मान लिए नहीं है तो सवाल में दिया हुआ, तो मान लिए क्या है एरिया ए है, ठीक है। चारों ऑप्शन के हिसाब से देख लेंगे कौन सा मैच करेगा, उसमें एरिया है भी नहीं, कट भी जाएगा। तो इस सी वन की बात करें तो सी वन का वैल्यू क्या आएगा, आपने पढ़ा होगा कैपेसिटेंस के बारे में, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का कैपेसिटेंस होता है ए एप्सिलॉन नॉट बाय क्या डी। तो यहाँ पे तो डिस्टेंस कितना है डी वन, तो डी वन ले लेंगे। इसमें डायलेक्ट्रिक कितना है के वन, तो डायलेक्ट्रिक तो डालेंगे ना भाई, नहीं अगर डायलेक्ट्रिक मान लो अगर एप्सिलॉन आर होता तो आप यूज़ करते A epsilon naught epsilon R अब बटे क्या डी वन, तो एप्सिलॉन आर यानी रिलेटिव परमिटिविटी के जगह पे क्या ये के वन लिख दिया है ना, के वन से भी के से भी डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट को रिलेटिव परमिटिविटी को डिनोट करते हैं। सी टू की बात करें तो ये कितना हो जाएगा ए एप्सिलॉन नॉट बाय क्या डी टू, तो ये मीडियम है चूंकि इसमें इस वाले में, तो इसलिए मीडियम के कारण क्या relative permittivity dielectric constant K two आ गया। अब दोनों को चूंकि सीरीज में जोड़ा गया तो सीरीज में है तो सीरीज का कॉम्बिनेशन क्या होता है वन बाय सी इक्विवेलेंट बराबर one by C one plus क्या वन बाय सी टू। तो यहाँ से आप देखो तो फटाफट से कर सकते हो, कैसे कर सकते हैं, इन सब चीज़ों को आपको सॉल्व करना है बस। तो यहाँ से वन बाय सी इक्विवेलेंट बराबर वन बाय सी वन के जगह पे क्या लिखोगे A epsilon naught K one by क्या डी वन, अच्छा plus one by C two की जगह पे क्या लिख दिए A epsilon naught K two बाय क्या डी टू, ये नीचे से ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो one by C equivalent is equal to क्या, नीचे से ऊपर क्या नहीं, मेन डिवाइड तो ये है ना, तो D one by A epsilon naught K one, इधर हो गया ये ऊपर जाएगा तो D two by A epsilon naught K two. अच्छा अब आगे देखा जाए इसको कैसे कैसे इस करके सॉल्व करते हैं। ये A epsilon naught A epsilon naught को चाहे तो हम लोग कॉमन निकाल सकते हैं, तो one by C equivalent is equal to one by A epsilon naught को कॉमन निकाल लिए, तो इधर बच गया क्या D one by K one plus इधर ए एप्सिलॉन नॉट तो बाहर है ना, तो यहाँ हो गया क्या D two by K two. अच्छा ठीक है, अब आगे देखो तो वन बाय सी इक्विवेलेंट जो है इसको क्या करें, one by A epsilon naught ऐसे बाहर रहने देते हैं, ये दोनों नीचे का गुना हो जाएगा के वन के टू, और ये इधर मल्टीप्लाई, ये इधर मल्टीप्लाई, तो ये D one K two, D one K two और ये इधर प्लस डी टू के वन, ऐसे करके ये आ गया नहीं। अच्छा ठीक है, ये इधर टर्म इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो अब यहाँ पर क्या होगा भाई, यहाँ पर क्या होगा, one by C equivalent is equal to देखो तो आ, D one K one K two K D one K two plus क्या है आ, डी टू के वन, उसके बटे में क्या है आ, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो A epsilon naught K one K two. अच्छा ठीक है, ये टर्म इससे मल्टीप्लाई हो गया तो A epsilon naught K one K two. अच्छा अब इसी को आगे देखा जाए तो इसको भी पलट देते हैं, इधर भी पलट देते हैं, तो ये वन बाय सी इक्विवेलेंट पलट करके क्या हो गया, आ, क्या कहते हैं सी इक्विवेलेंट बराबर ये हो गया A epsilon naught K one K two upon D K two plus D one K two plus क्या डी टू के वन। ठीक है, नाउ आगे देखा जाए सी इक्विवेलेंट का ये फार्मूला आया। अगर क्या कहते हैं हम बात करें इस तरीके से, जैसे कि ये पूरा का पूरा अगर एक, एक मेरा क्या कहते हैं बड़ा सा एक कैपेसिटर होता अगर ये, और बड़ा सा अगर कैपेसिटर होता अगर ये बड़ा सा, यहाँ से यहाँ तक का टोटल डिस्टेंस हो जाता D one plus D two ना, टोटल डिस्टेंस ये, और एक ही मीडियम होता तो इन दोनों के बजाय दोनों का कॉम्बिनेशन करना है ना, तो दोनों के बजाय एक मान लो कोई एक ऐसा मीडियम है जिसका रिलेटिव परमिटिविटी जो है डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट इन दोनों के मिला करके इक्विवेलेंट है, तो ये यहाँ पे वैसा कोई मटेरियल है और इसका रिलेटिव परमिटिविटी क्या है के, और यही के हमको पता करना है। तो ठीक है, तो ऐसी स्थिति में क्या करते, इन दोनों को हटा करके एक इकलौता लेकर के आए जो कि इन दोनों के बराबर का इफेक्ट दे रहा है। ठीक है, तो उस स्थिति में आप सी इक्विवेलेंट क्या लिखते, सी इक्विवेलेंट बराबर फार्मूला तो होता है A epsilon naught, epsilon R यानी कि रिलेटिव परमिटिविटी, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो इक्विवेलेंट आया वो है के, और बटे क्या डिस्टेंस, तो डिस्टेंस दोनों प्लेट के बीच का कितना लेते, D one plus D two. अब ये भी सी इक्विवेलेंट और ये भी सी इक्विवेलेंट, ठीक है, जैसे अगर दोनों को हटा दिए तो एक ही मीडियम है ना भाई, तो एक ही मीडियम का उसका net dielectric constant, effective dielectric constant क्या बोल देंगे के, तो इसका कैपेसिटेंस क्या होगा A epsilon naught into dielectric constant अब बटे क्या total distance of the plate, तो टोटल डिस्टेंस डबल हो गया ना, जुड़ गया ना, दोनों का रिप्लेस किया है ना।
अच्छा तो ये है, तो इन दोनों को क्या करो आप बराबर कर दो। तो जैसे ही बराबर करोगे आप तो यहाँ से देखो तो ए एप्सिलॉन नॉट के बाय क्या D one plus D two बराबर इधर वाला टर्म क्या हो जाएगा A epsilon naught K one K two अब बटे क्या D one K two plus D two K one, है कि नहीं। अब यहाँ से देखो तो ऊपर से A epsilon naught A epsilon naught cancel, ये D one plus D two उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो के बराबर क्या हो जाएगा K one K two into D one plus D two divided by D one K two plus क्या D two K one. Option number कौन सा मैच कर रहा है ये देखो तो आप क्या बोलते हैं, ऑप्शन जो आपको मैच कर रहा है आप देखो तो कौन सा नंबर है भाई, सी नंबर ना, सी नंबर में है ना, ठीक है, सेम टू सेम आ गया, ठीक है ना। चलो ठीक है, सॉल्यूशन पसंद आया तो हाँ पसंद आया तो उसको लाइक कर लेना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। अगर ये N C E R T exemplar, N C E R T का एग्जाम्पलर ये वाला बुक अगर आपके पास नहीं है तो आप हमारे website W W W dot physics by M Anwar dot com पर जा करके वहाँ से भी क्या बोलते हैं बुक्स डाउनलोड कर सकते हैं। Bye bye.